खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बू चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवावा, 36 गर में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स सामने आते हैं, उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये, कि मानवा धिकारों के उनुपानला करते हुए, देश से उगरबाद और आतंग बात को समात किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी, हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आज कल मैं फहराने से जादा, मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ, महोदय थरदय तो उस दिन फट गया, जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देख कर बोली कि साहब, आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाक्वनी हस्ती है, और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है, जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेधना, चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मा परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इसकदर बंधे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदे भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का दर सता रहा होता है वो यह जानते हैं कि चाहे एक उगरवादी की रैफॉल से निकलने वाली गोली को यह तह करना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्डे लेना परता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का पार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महुद है मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महुद है फूल कोश्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवादिकार का पालन संभाब नहीं महुद है आज सबके निष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंगवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसके राइफल से नि आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमीं तो बुनियाद हैं आंत्रि जेनि विस्पित प्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहाता उस देश द्रोह के वीर जवानों तमसिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो बहुत हैं अंत में अपनी बानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नहीं प्रकरिया पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंगी के लिए सरबोच ने अले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अंपाहला करते हुए आतंगबाद और उग्रवास से कभी नहीं निपता जा सकता मानवादिकार की नाम की दुहाईया देने वाल सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शोलों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एकम बम से रक्षा के बल एकम बम ही कर सकता है जैहिंद जैभरत